ये दोस्तों kurkure momo देखिए कितना क्रिस्पी है, एकदम टेस्टी है। और इसके अंदर है वेजिटेबल कीमा। ये वेजिटेबल kurkure momo बनाया, एकदम लाजवाब है, एकदम क्रिस्पी है। देखिए ये ऐसा आवाज़ आ रहा है एकदम, आहो बहुत ही मज़ा है खाने में भी।
तो दोस्तों ये मज़ेदार रेसिपी के लिए मेरा वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। हो सकता आप लोगों को ये kurkure momo एकदम पसंद आने वाला है, बगैर स्किप करके वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहला कम से कम ये एक किलो कैबेज लिया, इसको ऐसे काटना है। कैबेज को काटने का एक टेक्निक है, ये तरीका से कैबेज काटेगा तो बाद में ये चॉप करने के लिए बहुत आसान रहेगा। ये चार पीस किया और साइड का ये रहता है, इसको ऐसा काट के फेंक देना है। आप कैबेज का अलावा बीन्स, कैरोट, कुछ भी सब्जी आप डाल के बना सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं। लेकिन आज मैं खाली ये कैबेज का बना के दिखा रहा हूँ। इसको ऐसे जुनेल करना है सबसे पहला, ताकि बाद में इसको चॉप करने में आसान रहे। ये तरीका से इसको चॉप करना है। देखिए इसको सेंटर से निकाला था, फिर इसको ऐसा निकाल के काटेगा तो कैबेज काटने में बहुत सिंपल और आसान रहेगा। ये भी एक कैबेज काटने का अच्छा टेक्निक है, ऐसे करके काटना है। ये करके पूरा काट दिया ये तरीका से, और इसको थोड़ा सा बड़ा चापट और चाकू बड़ा लेके इसको कीमा किया, एकदम फाइन चॉप किया। देखिए ये, ये वाला ऐसा चॉप करना है। और इसमें कम से कम दो च-, फुल चम्मच नमक डाला, और नमक डालने के बाद इसको अच्छा से मिक्स करके कम से कम आधा घंटा छोड़ देंगे, ताकि ये जितना भी ये पत्ता गोभी में कैबेज में जो पानी आता है वो सब बाहर करना पड़ेगा। इसको छोप के रखा। अब देखिए कम से कम आधा घंटा रख दिया तो इतना पानी छोड़ दिया। ये, ये नमक कैबेज में डालने से, अ, पानी छोड़ देता है। अब इसको अच्छा से निचोड़ के एकदम सूखा बनाना है। momo यानी कि पत्ता गोभी का स्टीम momo, फ्राई momo, कोई भी momo यही टेक्निक से बनाएगा तो अच्छा रहेगा। इसमें कम से कम तीन छोटा सा प्याज एकदम फाइन चॉप करके डाल दिया इसमें। और ये धनिया है, एक पीस धनिया यानी कम से कम एक कप धनिया इसमें डाल दिया। और धनिया के साथ में स्प्रिंग ऑनियन चॉप करके रखा था, ये भी ऐसा मिक्स कर दिया। momos में धनिया स्प्रिंग ऑनियन बहुत अच्छा लगता है।
अब इसमें थोड़ा सा ये बटर डाल दिया। आपके पास बटर नहीं है तो कुकिंग ऑयल भी थोड़ा यूज कर सकता है, हल्का गर्म करके। ये जिंजर गार्लिक पेस्ट एक एक चम्मच डाला छोटा टी स्पून से। आप चॉप करके भी डाल सकता है जिंजर गार्लिक पेस्ट को, लेकिन मैं इसको ब्लेंड करके डाला। ये सोयाबीन सॉस एक टीस्पून और ये ब्लैक पेपर है, ये भी एक टीस्पून। इसके साथ में ये momos मसाला थोड़ा सा डाल दिया मैं टेस्ट के लिए, एक चम्मच टीस्पून ये भी है। momos मसाला नहीं है तो आप कोई भी मसाला थोड़ा सा डाल के बना सकता है। और इसमें ज़्यादा सा मसाला नहीं डाला क्योंकि बाद में ये क्रिस्पी बनाने टाइम में भी हल्का मसाला डालेगा, तो थोड़ा मसाला डाल के अच्छा से इसको मिक्स करके थोड़ी देर ऐसे ढाप के कम से कम आधा घंटा एक घंटा छोड़ देना है ताकि अच्छा से ये मिक्स हो जाएगा। अब ये जो कोटिंग करता है कुरकुरे बनाने के लिए रेडी करेंगे। सबसे पहला एक अंडा डाला और ये आधा कप वाइट फ्लावर यानी कि वाइट मैदा डाला। इसमें ज़्यादा मैदा नहीं डालना है क्योंकि momos में भी ऑलरेडी मैदा रहता है। तो थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाला इसमें और ये थोड़ा सा करी पाउडर डाला। ये डालने से कुरकुरे एकदम लाजवाब टेस्टी स्पाइसी रहता है। हल्का स्पाइसी तो रहना चाहिए कुरकुरे में। और थोड़ा सा चिल्ली पाउडर है, ये गार्लिक पाउडर और ये ओनियन पाउडर है। आपके पास जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं, ये सब नहीं है तो। और ये है पापरिका, आपके पास पापरिका नहीं है तो कोई कश्मीरी मिर्ची अथवा कोई कलर का मिर्ची भी डाल सकता है। और एक कप आधा पानी डाल के इसको अच्छा से मिक्स करना है। ये ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है और ज़्यादा पतला भी नहीं होना है, इतना पतला ये परफेक्ट रहेगा। आप ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ेदार का बनेगा। ये ज़्यादा गाढ़ा करेगा तो बाद में क्रिस्पी एकदम धब्बा मोटा हो जाएगा। और इसके लिए क्रिस्पी बनाने के लिए मेन चीज़ है ये ब्रेड क्रम्स। ये ब्रेड क्रम्स को कम से कम एक कप लिया है। ये ब्रेड क्रम्स क्रिस्पी बनाने में अच्छा रहता है। उसके साथ में ये थोड़ा सा कॉर्नफ्लेक्स है, ये कॉर्नफ्लेक्स डालेगा तो डबल क्रिस्पी हो जाता है। इसको थोड़ा सा ऐसा पाउडर भी बना सकता है। इसको इतना ज़्यादा पाउडर बनाने का ज़रूरी भी नहीं। देखिए इतना हो गया, मेरा पास इतना था तो इतना डाल दिया। एक कप थोड़ा सा कम है, आप एक कप भी डाल सकता है। और इसमें ये जो रेडी करके रखा था, ये momos में इस सबसे पहला बना के रखा था थोड़ा सा। देखिए ये डिज़ाइन का मोमो है। मेरा बहुत मोमो बनाने का रेसिपी, मोमो कैसा बनाना है बोल के ऑलरेडी बहुत वीडियो है, आप जाके चेक कर सकता है कैसा मोमो बनाना है, कैसा मोमो का आटा बनाना है, मोमो का चटनी कैसा बनाना है बोल के। अब देखिए यहाँ से ऐसा एक एक पीस भी कर सकता है आप, नहीं तो ऐसा एक दो पीस डाल के भी इसको इसमें अच्छा से डुबाना है। जो बैटर बनाया था लेदम, इसमें डुबा के इसको यहाँ पे रखना है। ऐसा एकदम सिंपल टेक्निक है, लेकिन बहुत मज़ेदार का रेसिपी बनता है।
ये करके अभी इसको अच्छा से इसमें लगाना है, थोड़ा होशियारी से लगाना है, ये टूट ना जाए, नहीं टूटाना इसको। आप एक एक पीस करेगा तो सबसे बेटर होगा। ऐसा करके अभी ये दूसरा डिज़ाइन का मोमो था। कोई भी डिज़ाइन का मोमो ये तरीका से बना सकता है, ऐसा नहीं कि एक ही डिज़ाइन का ऐसा बनेगा। ये गोलाकार का मोमो था, इसको भी ऐसा डाल दिया। ये डाल के अब यहाँ से इसमें एक बार ऐसा कोटिंग करना है ये ब्रेड क्रम्स और कॉर्नफ्लेक्स का पाउडर में ये तरीका से कोटिंग करना है। आप बहुत लोग ने kurkure momo कैसा बनाना है बोल के बोला था, तो मैं आज इसका फुल रेसिपी लेके आया हूँ। ऐसा करके पूरा कोटिंग करना है इसमें। अब इतना हो गया, अब इसको फ्राई करेंगे बस हल्का सा मीडियम ऑयल में एक एक डाल के ऐसा फ्राई करना है। ध्यान रखना है तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना है, मीडियम हीट होना है बस। और इसको अच्छा से ऐसा फ्राई करना है। देखिए अब ये तब तक फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन आएगा, उसके बाद इसको निकाल देना है। आराम से फ्राई करना है, स्लो हीट में, ज़्यादा हीट भी नहीं करना है। देखिए ये कलर चेंज हो गया है, बिल्कुल अच्छा कलर आया, गोल्डन ब्राउन कलर। तो इसको निकाल देंगे, कम से कम पाँच मिनट फ्राई किया होंगे। तो देखिए एकदम अच्छा क्रिस्पीदार मोमो हो गया ये। आई होप आप लोगों को ये मोमो बहुत पसंद आने वाला है। और ये मेरा रेसिपी पसंद आया तो मेरा चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट भी कीजिएगा कैसा लगा आप लोग को। तब तक मिलेंगे दूसरा वीडियो में। ये रेसिपी देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत thank you, शुक्रिया।